मार्केट्स बिल्कुल फ्लैट हैं, करीब पाँच अंकों की गिरावट है निफ्टी में, सेंसेक्स साठ अंक ऊपर कामकाज कर रहा है और निफ्टी बैंक 400 साढ़े चार सौ अंकों के फॉल के साथ सो फार ट्रेड करता दिखाई पड़ रहा है। लेकिन आज का जो स्टार परफॉर्मर है वो है IT. आज पूरा का पूरा in fact second consecutive day जबकि IT में एक बढ़िया तेजी देखने को मिल रही है। 600 अंकों की तेजी, डेढ़ परसेंट के आसपास का उछाल IT space में देखने को मिल रहा है। अब बातचीत कर लेते हैं इसके ऊपर आशीष से, और आशीष हमारे साथ मौजूद भी हैं। तो आशीष, पहली चीज़ तो दो दिनों के अंदर ही दो Brokerage Houses या तीन बड़े Brokerage Houses की तरफ से यहाँ पर व्यूज आए स्पेस को लेकर, हो क्या रहा है यहाँ पर आखिर?
वाह, कुछ ब्रोकरेजेस Bullish हो रहे हैं और ध्यान रखिएगा आपकी एक स्क्रीन पे एक प्लेट आई थी, वीक टिल डेट IT का आउट परफॉर्मेंस। जब निफ्टी दो तिहाई फीसदी चला है, IT index सवा तीन परसेंट तक का उछाल दिखा रहा है। इस तरह से बाइंग अब इस पॉकेट में देखने को मिल रही है। दो ब्रोकरेजेस लेकर आया हूं, nomura और नुवामा, जो Bullish हो रहे हैं इस स्पेस को लेकर। nomura की रिपोर्ट कहती है कि हम मान के चल रहे हैं कि Q1 FY25 जो नतीजे आने वाले हैं वो बॉटम होगा एक ठंडी रेवेन्यू ग्रोथ की साइकिल का। वो कह रहे हैं कि यहां से वो एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि डिस्क्रिशनरी डिमांड, यानी कि जिसमें, जिस पॉकेट को लेकर पेन था उसमें एक स्ट्रांग रिकवरी जो है वो हो सकता है कुछ तिमाहियां दूर हो, पर यहां से वो पॉकेट डिस्क्रिशनरी डिमांड की डिटोरिएट होना नजर नहीं आता। ब्याज दरों में जो कटौती एंटिसिपेट कर रहे हैं सबके सब इस कैलेंडर ईयर के एंड में आते आते, वो और डिमांड को बूस्ट करती हुई नजर आएगी। और जो सीईओज, सीटीओज की डिसीजन मेकिंग थोड़ी सी ठंडी पड़ी हुई है, एक बार यूएस के इलेक्शंस पूरे हो जाएं उसके बाद यूएस कॉर्पोरेट्स की तरफ से वो डिमांड साइकिल में भी इंप्रूवमेंट देखने को मिलेगा। जनरेटिव एआई का एडॉप्शन अगले 12 से 18 महीने में और तूल पकड़ेगा इस देश में, और वो एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि FY25 में लार्ज कैप्स की रेवेन्यू ग्रोथ 3% होगी, जो FY26 पे जाते जाते बढ़कर पौने आठ परसेंट होती हुई नजर आएगी। ये रीजंस हैं nomura इस IT as a space पे Bullish है। एक प्लेट और दिखा देता हूं आपको कौन से स्टॉक्स को लेकर उन्होंने अपग्रेड करें हैं। वो इस समय wipro, इंफोसिस, hcltech को लेकर Bullish है। वैसे अपग्रेड पूरा सेक्टर, सारे दिग्गज स्टॉक्स उन्होंने करे। ऐसे ही नुवामा की रिपोर्ट है जो पॉजिटिव साउंड करती है। वो कह रहे हैं रीसेंट अस्थिरता जो आई थी, वॉलेटिलिटी आई थी, उसके बाद हम पॉजिटिव हैं। FY25 के एस्टिमेट्स एडिक्वेटली कट हो गए और यहां से अब फर्दर डाउनग्रेड्स IT sector में आपको देखने को नहीं मिलेंगे। इनफैक्ट वो कह रहे हैं FY24 से बेहतर होगा FY25, और ये भी मान रहे हैं वो अच्छा FY25 फाउंडेशन ले करेगा एक बेहतरीन FY26 के लिए। नुवामा भी ध्यान रखिएगा Bullish है nomura की तरह। वो कह रहे हैं हाईटेक और बीएफएसआई यहां से रिकवर करना शुरू करेंगे जल्द, और जिस तरह के स्ट्रॉन्ग डील फ्लोज आ रहे हैं वो हमारा भरोसा इस सेक्टर पे और बढ़ा रहे हैं। उनके Bullish, जिन स्टॉक्स को लेकर Bullish है वो, वो भी आपकी स्क्रीन पर रख दिया। शायद ये रीजन है कि IT में एक अच्छा आउट परफॉर्मेंस ऑफ लेट आता हुआ।
तो लेकिन एक्चुअल में सिचुएशन क्या सब कुछ सही है जिस तरह के Brokerage Houses व्यूज आ रहे हैं, क्या मान के चले सच में सब कुछ सुधर गया, सिचुएशन बेटर हो गई है?
आइए, एनीबडीज गेस।
हम लोग बहुत टाइम से सुमित, आप लोग, आपको याद होगा हम चर्चा करते रहे कि अच्छे दिन आने वाले हैं, आने वाले हैं, अब तक आए नहीं है। ऐसा नहीं है कि सारी ब्रोकरेजेस एक ही ब्रश से पेंट कर रही हैं, bullish outlook रख रही हैं, कुछ कॉशियस हैं, उनके थ्रू आपका आंसर देता हूं। जेफरीज कॉशियस है, ऐसा साउंड करता है। वो कहता है हमारे जो रीसेंट मैनेजमेंट इंटरेक्शंस हुए हैं, एक्सेंचर की जो अनचेंज्ड डिमांड कमेंट्री आई थी वो सजेस्ट करती है IT बजट्स में अभी भी प्रेशर है, यहां से लिमिटेड अपसाइड दिखता है डिमांड के फ्रंट पे। और वो कह रहे हैं FY25 की गाइडेंस रेंज अनलाइकली है, सब कंपनीज बदलेंगी और उसके चलते अर्निंग्स कट शायद आपको इस सेक्टर में देखने को मिले। उन्होंने एक इंटरेस्टिंग बात करी, वो कहते हैं कि पांच साल का जो औसतन वैल्यूएशंस थे इस स्पेस के IT के, उससे 20% प्रीमियम पे इस समय भी IT sector चल रहा है और निफ्टी के कंपैरिजन में तो 35% प्रीमियम पे स्पेस खड़ा हुआ है, इसलिए वो कॉशियस हैं। motilaloswal भी ऐसे ही कॉशियस है, थोड़ा सा साउंड ऐसा कर रहे हैं। वो कह रहे हैं एक कमजोर Q4 से आप इस बार जब रिजल्ट्स आएंगे तो इंप्रूवमेंट जरूर देखते हुए नजर आएगा आपको, लेकिन अभी बहुत कम एविडेंस है रिकवरी का लेकर इस स्पेस में। 10 साल का सबसे वीकेस्ट Q1 हमारे सामने खड़ा हुआ है उनके कैलकुलेशन के लिहाज से, और वो कह रहे हैं हम इन नतीजों में डिस्क्रिशनरी स्पेंड्स के साइंस ऑफ रिकवरी पे खास तौर पे नजर रखेंगे। कोई भी डिसअपॉइंटमेंट Q1 में आया तो तस्वीर बिगड़ जाएगी, Q2 भी चैलेंजिंग हो जाएगा इस पूरे सेक्टर के लिए।
हम्म, तो IT sector का पूरा लेखा जोखा आप जो है आशीष से सुन रहे थे। शिल्पा मैम, दो शेयरों पर तो हम पहले बातचीत कर ही चुके हैं इस सेक्टर की, दोनों दिग्गज। अब कुछ और नामों में L and T, Infotech, Mindtree, T C S ये भी चल रहे हैं। Mid cap IT, Birla soft, Persistent कल ये भी बढ़िया चले। आप क्या रीड कर रहे हो मिड कैप IT या फ्रंटलाइन के इन सिलेक्टिव नामों में?
जी, अगर HCL Tech की बात करेंगे कि जैसे मैंने बोला कि IT बास्केट में हमने रेकमेंड किया हुआ है, तो HCL Tech का भी टारगेट वन हो गया जहाँ जो 1485 के अराउंड था फ्यूचर्स में, तो यहाँ पे लेकिन फिर भी जो स्ट्रेंथ है और कंपैरेटिवली काफ़ी अंडर परफॉर्मेंस HCL Tech में है, तो मुझे लगता है इसमें और भी स्कोप है फॉर 1540 से लेकर 1560 के लेवल्स के लिए। वहीं पे मिड कैप की बात करेंगे तो कोफोर्ज में हम लोग एक यू नो रोबस्ट एक स्ट्रेंथ देख रहे हैं, इसको भी हमने रेकमेंड किया था 5300 पे, ये ऑलमोस्ट सारे टारगेट सेट कर चुका है। लेकिन अभी भी यहाँ पे मुझे लगता है कि जिस तरह से मोमेंटम है तो ये 5850 से लेके 6000 के लेवल्स के लिए भी अप्रोच करेगा। तो रश करके बाय नहीं करना है, ऑन डिक्लाइंस भी आपको मिले तो भी आप इसमें इसमें डेफिनेटली पार्टिसिपेट कर सकते हैं।
तो आप।